नमस्कार and welcome you to world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now US president Joe Biden ने एक बड़ी जियोपॉलिटिकल जीत चाइना को थमा दी है QUAD Summit Cancelled करवाकर। यहां पर आप देख पाओगे you western media ही आज के समय ओपनली कह रहा है कि जो QUAD Summit Cancelled हो चुका है ये एक बड़ी जीत है चाइना के लिए और एक सेल्फ इन्फ्लिक्टेड ब्लो है। क्वाड ने खुद को यहां पर चोट पहुंचाई है और यूएसए की जो भी पैसिफिक को लेकर रणनीति थी इसको भी चोट पहुंची है। आप देखोगे ये टॉपिक दुनिया भर में स्पेशली india में तो एक्सटेंसिवली डिस्कस किया जा रहा है क्योंकि QUAD Summit इस बार का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। जापान, यूएस, ऑस्ट्रेलिया, india के लीडर्स को सिडनी में मिलना था। उसके अलावा कुछ और कंट्रीज को भी विजिट करने की बात की जा रही थी। quad countries की मेजर अनाउंसमेंट होनी थी, मगर लास्ट मोमेंट पर अजीब बात देखिए, बिल्कुल लास्ट मोमेंट पर joe biden ने यह कह दिया कि मैं ऑस्ट्रेलिया नहीं आ पाऊंगा, तो इसके बाद ऑस्ट्रेलिया ने पूरा समिट ही कैंसिल कर दिया। और आप देखोगे इवन यूएस मीडिया भी बाइडन की आलोचना कर रहा है कि ये सब करने की आवश्यकता थी नहीं, प्रॉपर प्लानिंग से चलते। अगर इनको यूएसए में ही कुछ प्रॉब्लम थी, यूएसए में ही बहुत ज़्यादा काम था जिसकी वजह से ही ऑस्ट्रेलिया ना जा पाते, तो दो तीन महीने पहले ही बातचीत हो जाती, हम समिट को आगे पोस्टपोन कर देते या फिर कुछ और कर सकते थे। एक कैंसल्ड QUAD Summit, मैं आपको बता रहा हूं, इंडो पैसिफिक रणनीति को भारी नुकसान पहुंचाएगा। हालांकि मैं यहां पर एक बार मेंशन कर दूं कि QUAD Summit Cancelled हो चुका है, मगर india के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ये फिर भी ऑस्ट्रेलिया जाएंगे। ये एटलीस्ट india एक साइन शो कर रहा है सिंसियरिटी का कि चाहे यूएस चाइना के थ्रेट को लेकर इतना ज़रा सीरियस ना हो, मगर india प्रॉपरली इंडो पैसिफिक की जो रणनीति है इस पर बिलीव रखता है। और चाहे joe biden ना आए, पीएम मोदी खुद, चाहे क्वाड की मीटिंग यहाँ पर नहीं होगी, पीएम मोदी खुद one to one bilateral meeting करेंगे ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर अल्बनीसी के साथ। तो डिस्कस करते हैं यहाँ पर हुआ क्या है, बाइडन ने अपनी जो विजिट है लास्ट मोमेंट पर कैंसिल क्यों कर दी, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन ये है कि 2008 में वो कौन सा देश था जिसने क्वाड से पुल आउट कर लिया था, क्वाड ग्रुप को ही छोड़ दिया था? बताइए 2008 में किस कंट्री ने यह किया था? जापान, india, यूएसए या फिर ऑस्ट्रेलिया? कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। अच्छा, आप इस टॉपिक के बारे में अगर आर्टिकल्स देखोगे तो वहां पर लिखा है कि क्वाड मीटिंग नहीं हो पाएगी after Joe Biden cancels Australia visit as US debt crisis peaks. Now debt crisis क्या होता है ये आपको समझा देता हूं। कर्ज लेने के मामले में यूएस दुनिया में नंबर वन देश है। चाइना पे आप अगर देखो तो डेट, एक्सटर्नल डेट स्पेशली आपको मिलेगा 2.6 ट्रिलियन डॉलर्स का। ये कहीं से भी कंपेरेबल नहीं है यूएसए के टोटल डेट से जो 31 ट्रिलियन यूएस डॉलर्स पे खड़ा है। और अगर आप सोच रहे हैं इतना सारा डेट यूएसए के पास आता कहाँ से है, तो देखिए, दुनिया यूएसए को पैसा देती है। ज़्यादातर जो ये डेट है ये आता है यूएसए की ट्रेजरी बॉन्ड से। यूएस इंटरनेशनली खड़ा होता है, कहता है कि हमें 50 मिलियन, 100 मिलियन जितने का भी ये बॉन्ड इशू करते हैं इतने डॉलर्स चाहिए और उसके बदले में हम आपको हर साल 2% 3% के आसपास यील्ड मतलब के रिटर्न्स देते रहेंगे। दुनिया यूएसए को उधार देती है। यूएसए के बॉन्ड्स बहुत ज़्यादा सेफ और सिक्योर इन्वेस्टमेंट माने जाते हैं। और यूएसए का जो टोटल उधार है ना दुनिया से और के जितना उन्होंने उधार ले रखा है, ये अब 31.5 ट्रिलियन डॉलर्स तक पहुंच चुका है। फनी बात देखिए, 2010 के आसपास ये जो डेट सीलिंग थी ये 10 ट्रिलियन के आसपास थी और पिछले 13 सालों में ये 3 गुना ऊपर जा चुकी है। Now Joe Biden के सामने प्रॉब्लम ये है कि यूएसए की सरकार ने खुद पर एक रोक लगा रखी है। ऑलमोस्ट आप कह लीजिए जैसे कोई बिल्कुल अमीर बच्चा हो, ठीक है, उसके पास बहुत सारा पैसा हो खर्चने को, जितने मर्जी पिज्जा मंगा के खाता रहे, मगर उसके फादर ने एक स्पेंडिंग लिमिट लगा रखी है कि एक दिन में जी 5000 से ऊपर तुम नहीं खर्चोगे, नहीं तो तुम पिज्जा मंगा के खाते रहोगे, बहुत मोटे हो जाओगे। तो यूएसए की सरकार ने भी इस तरीके से खुद पर रोक लगा रखी है कि भैया इससे ज्यादा कर्ज नहीं ओढ़ेंगे, 31.5 trillion dollars is our limit. अब joe biden चाहते हैं कि थोड़ा सा ना इस लिमिट को बढ़ाओ क्योंकि खर्चे बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। क्या करे, यूक्रेन को 46 बिलियन डॉलर्स दिए, अभी और बिलियंस ऑफ डॉलर्स देंगे यूक्रेन को, उसके अलावा बहुत सारे और खर्चे हैं यूएस मिलिट्री के, यूएस डिफेंस से रिलेटेड। तो joe biden चाहते हैं कि जो ये डेट सीलिंग है यूएसए ने जो खुद पे रोक लगा रखी है कि इससे ज़्यादा कर्ज देश पर नहीं लगाया जाएगा, इसको थोड़ा सा और बढ़ाकर 35, 36, 37 के आसपास कर दो ताकि joe biden को थोड़ा सा रूम मिल जाए, थोड़ा सा ये पैसा और खर्च पाए। और ये जो डेट सीलिंग है यूएसए ने जो खुद पे रोक लगा रखी है, ये चेंज कैसे होगा? ये चेंज होगा यूएस पार्लियामेंट में वोटिंग के बाद। यूएसए के पार्लियामेंट में डेमोक्रेट रिपब्लिकन पार्टी के लोग बैठेंगे, वोटिंग होगी और उसके बाद जो ये डेट सीलिंग है इसको बढ़ा दिया जाएगा ताकि यूएस और कर्जा ओढ़ता रहे ओढ़ता रहे, 40 ट्रिलियन 50 ट्रिलियन, ये नंबर सीधा अंतरिक्ष में ही जाएगा। और अगर मान लीजिए हाइपोथेटिकली स्पीकिंग यूएसए के पॉलिटिशियंस में इस बात को लेकर एग्रीमेंट नहीं हो पाया कि यूएसए की डेट सीलिंग रेस करे या ना करे, तो यूएस डिफॉल्ट कर जाएगा। यूएस अपने बहुत सारे कर्जों की जो इनको पेमेंट्स करनी होती है वो नहीं कर पाएगा और उसकी वजह से इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने ये कहा है कि पूरी दुनिया पे इंपैक्ट आने वाला है। ये आईएमएफ की वार्निंग है, डॉलर कोलैप्स कर सकता है और इसका इंपैक्ट पूरी दुनिया पे होगा। It will be very bad. Janet Yellen तो ये भी कह चुकी है कि यूएस डिफॉल्ट की वजह से एक ग्लोबल इकोनॉमिक डाउनटर्न आ जाएगा। ना प्रॉब्लम बड़ी है, मगर ये प्रॉब्लम हर यूएस प्रेसिडेंट के सामने आती है। ऐसा नहीं है कि बाइडन के सामने ये प्रॉब्लम आ रही है, ये प्रॉब्लम ओबामा के समय भी आई थी, उससे पहले भी काफी बार आ चुकी है, क्योंकि आप खुद ही देख सकते हैं यूएस हर बार अपने आप पर रोक लगाता है कि बस इससे ज्यादा कर्ज नहीं उड़ेंगे, फिर पाँच छह साल बाद थोड़ा सा और कर्ज, थोड़ा सा और कर्ज, ये लिमिट उठती ही जाती है। तो ये प्रॉब्लम joe biden पहले भी सॉल्व कर सकते थे, बैठकर बातचीत करके, या फिर ऑस्ट्रेलिया को बता सकते थे कि देखो ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही, मुझे लग रहा है कि मुझे यूएसए में रहना होगा, तो इसलिए मैं समिट अटेंड नहीं कर पाऊंगा। बहुत सी चीजें की जा सकती थी, मगर क्वाड समिट का कैंसिल हो जाना ये देखिए बहुत ही अगली लगेगा। और इसलिए वेस्टर्न मीडिया ही खुद ही कह रहा है कि ये चाइना के लिए फ्री की जीत है। चाइना का सरकारी मीडिया बाद में इसको लेकर बहुत आर्टिकल लिखेगा कि ये है यूएसए की सीरियसनेस, ये है क्वाड की सीरियसनेस, इन पर बाकी कंट्रीज क्या डिपेंड करेंगी जो बात बात पे अपना क्वाड का समिट कैंसिल कर देते हैं। क्योंकि आप खुद सोच कर देखो, बाइडन ये भी कह सकते थे कि मैं वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए आऊंगा। कई लीडर हैं, उन्होंने बड़े बड़े समिट वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अटेंड किए हैं। बाइडन ये करते कि अपने जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है उनको भेज देते और ये कहते कि मैं वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से एक स्पीच दूंगा। एवरीथिंग वुड हैव वर्क्ड, कोई प्रॉब्लम किसी को खास होती ना, मगर समिट कैंसिल कर देना ये बड़ा ही खराब मैसेज सेंड करेगा इंडो पैसिफिक की बाकी कंट्रीज में। क्योंकि एक और देश है यहाँ पे आप देख पाओगे, पपुआ न्यू गिनी, ये कंट्री बहुत ही इंपॉर्टेंट है चाइना और क्वाड के बीच में जो पावर बैलेंस है उसके लिए। चाइना कोशिश कर रहा है कि इस कंट्री को ये एक प्रो चाइना कंट्री बना दे, मगर यूएस, ऑस्ट्रेलिया, india कोशिश कर रही है कि ये कंट्री न्यूट्रल रहे। अब joe biden का प्लान ये था कि पहले तो ये सिडनी में आएंगे क्वाड समिट के लिए और उसके बाद पीएम मोदी के साथ ये कुछ कंट्रीज को विजिट करने वाले थे इंडो पैसिफिक रीजन में। उनमें से एक देश था पपुआ न्यू गिनी। इस कंट्री ने तो पब्लिक हॉलिडे डिक्लेयर कर दी थी इस खुशी में कि joe biden और बाकी वर्ल्ड लीडर्स हमारे कंट्री में आएंगे। यहाँ पर बहुत सारा उत्साह था, मगर अब डिसअपॉइंटमेंट है कि पब्लिक हॉलिडे डिक्लेयर कर दिया। लास्ट मोमेंट पर बाइडन कहते हैं कि मैं आऊंगा नहीं, और अब जियोपॉलिटिकल एनालिस्ट खुद कह रहे हैं कि पपुआ न्यू गिनी ना डेफिनेटली डेफिनेटली अब एक प्रो चाइना कंट्री बन के उभरेगा, क्योंकि यूएसए पर देखो प्रॉब्लम यही है, कोई विश्वास करता नहीं है। लास्ट मोमेंट पर यूएस कब दिमाग चेंज कर देगा, नहीं जी ऐसा होगा, नो वन नोस। और मुझे यहां पर अब समझ में आ रहा है कि क्यों इंडिया एससीओ को नहीं छोड़ता, क्यों इंडिया ब्रिक्स से पुल आउट नहीं करता और ना कभी करेगा, क्योंकि यूएसए जब तक अपनी रिलायबिलिटी शो नहीं करता एज ए डिपेंडेबल पार्टनर, तब तक मुझे लगता नहीं है कि India US relations next level पर पहुंच पाएंगे। अभी के लिए तो मैं कहूंगा क्वाड को एक बहुत ज़्यादा बड़ा झटका लगा है, क्वाड की रेपुटेशन को झटका लगा है। और अब देखना यही होगा कि पीएम मोदी ऑस्ट्रेलिया में जाकर क्या करते हैं। पीएम मोदी की जो विजिट है ये मैटर करेगी ये क्या कहते हैं ऑस्ट्रेलिया में, ये मैटर करेगा। और उम्मीद करता हूँ ऑस्ट्रेलिया एक ऐसा कंट्री जिसके साथ उम्मीद है हमारा ट्रेड बहुत ही जल्द in the coming few years hundred billion dollars तक पहुंच जाएगा। एटलीस्ट टारगेट तो ये रखने की बातचीत की जा रही है। इस कंट्री के साथ मिलकर इंडो पैसिफिक को लेकर इंडिया बड़ी अनाउंसमेंट करेगा, आई होप। नाउ वापस आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ कि which country withdrew from Quad in 2008। तो सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया। जी हाँ, आप कह लीजिए ऑस्ट्रेलिया की हिस्ट्री रही है कि डायरेक्टली इनडायरेक्टली क्वाड को कमजोर करने में इनका साथ रहा है। और ऑस्ट्रेलिया ने बाद में कई बार माफी भी मांगी कि हमने मिस्टेक करी थी, हमारी गलती थी कि हमने क्वाड से वॉकआउट कर लिया था 2008 में। बट मैं ये कहूँगा कि इस वॉकआउट का इतना ज़्यादा डैमेज हुआ नहीं, क्योंकि उस वक्त क्वाड एक प्रॉपर ग्रुप बना नहीं था। आज के समय बन चुका है। क्वाड समिट फिर कैंसिल करना वेरी बैड। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे upsc, एसएससी, बैंक, unacademy के क्वालिटी कोर्सेज अवेलेबल हैं। तो लेट्स से आपको परचेज करना है एसएससी एग्जाम का कोर्स, तो आप जो एसएससी का लिंक है इस पर क्लिक कर सकते हैं और यहाँ पे you can purchase Unacademy's SSC course. मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं कभी भी ये प्राइसेस पे मत करना। सिंपली यहाँ पर कोड यूज़ करिए PD10 and you will be able to save a lot of money through discount. तो यूज़ करिए code PD10 and save money. And finally this is the end of the video. Thanks for listening. और जैसा मैं हमेशा कहता हूँ, may the gods watch over you.